ए इधर देखो, हाँ, तुम मेरी आखो में देखो, आखे तो ठीक लग रही तुम्हारी, मोतिया बिंद के कुछ लचन भी नहीं है, तो दिक्कत कहा है, क्या दिक्कत है जो तुम मेरी वीडियो पूरी नहीं देखते हैं, और न लाइक करते हो, और चैनल सब्सक्राइब तो दूर की बात है, बताओ, बताओ, बोलो, तो मूवी में हम चार मर्दों को देखते हैं, वन करेक्शन, तीन मर्द और एक रंडवे को देखते हैं, ये वैसे रंडवा क्यों, क्या गलती है इसकी, तो संचेप में बताये तो इसकी बीवी से छोड़कर भाग गई है, और दाओ, जिंदगी कुछ खास चल नहीं रही है, किसमत का बस लड़ा फेकर मारने की देर है, ये तिनो को भी चुत्तर देर नहीं रगी है, क्या, ये है network, और ये देव की बीवी रोनी, ये जोई, और ये जोई की बीवी Lucy, और ये जेसन, और ये जेसन के बीवी Cynthia, और ये र एवेंचरोस जर्णी पर निकलने से पहले, बाकी तिनों नमूनों के प्रस्णल लाइफ के बारे में थुड़ा से जान लेते हैं, तो शुरुबात किस से करूँ, डेव और रोनी से करते हैं, इन चारों के ग्रूप में यही एक है जिसके साथ ही ठीक ठाक चल रही होती है, न बाकी इनके बीच लड़ाई जगड़ा नहीं, मार काट होती है, पर इतना के लेस होने के बाद भी यह लोग एक दूसरे को इसलिए नहीं छोड़ रहे हैं, क्योंकि इनकी बेटी 18 साल की नहीं हुई है, बेटी के वज़े से यह लोग अभी तक एक दूसरे के साथ हैं, पर दिखने में और होने में बहुत फर्क है, तो डेव और रोनी के दो बच्चे रहते हैं, और उनमें से एक का बर्थडे रहता है, तो यह सबी इसी बाहने एक साथ मिलते हैं, तो अब यहाँ होता यह है, कि बर्थडे के बाद जब सब बात करने बैठते हैं, तब यहाँ जे के लिए उन्होंने एक ट्रिप प्लैन किया है, एक आइलेंड है, जिसके बारे में ये कहा जाता है, कि वहाँ जाने के बाद बुरे से बुरे टूटे हुए रिष्टे वापस से जुड़ जाते हैं, तो उन लोगोंने वहाँ जाने का डिसाइड किया है, जेसन की बात सुनकर ये लोग उसका होसला बढ़ाते हैं, कि बिल्कुत सही, बिल्कुत सही सोचा है उसने, उसे एक आखिर काई करना चाहिए, ये लोग इसका होसला बढ़ाने के लिए इसके डिसीजन पर ताली बिलाते हैं, पर पर बात यहाँ इतनी सिंपल भी नहीं थी, जेसन यहाँ इन से ब्लैक मेल करने में माहिर था और हाँ थोड़ी बहुत ग्यान की बाते भी करता है दरसल इनसान को जिस तरह खुद की गाण की छेट और कमिया खुद को नहीं दिखती पर दूसरों को बराबर दिखती है तो यहाँ जेसन को भी इन लोगों के तूटते हुए रिष्टे बराबर दिख रहे थे तो वो उसी बात का फाइदा उठाता है और इन्हें मनाता है हाला कि जो ही इसले मानता है क्योंकि वो सोचता है कि कम से कम इसी बाहने वहाँ जाकर वो नहीं नहीं लड़कियों को तड़ेगा और लूसी की भी सेम सोच रहती है वो भी सोचती है कि वो वहाँ लड़की तड़ेगी और सेन टूडी के बज़े समान जाता है बस बहुत टाइम से उन लोगों ने साथ में वक्त नहीं बिताया है, तो इसी बाहने वो लोग साथ में थोड़ा वक्त बिता लेंगे, तो ये लोग ट्रिप बाले दिन अच्छे से तयार और एकसाइटेड होकर ट्रिप के लिए निकल जाते हैं, पर एक सेकेंड, क्या लगत इन सबने ट्रिप के लिए अपने अपने चो अर्मान सजाएं हैं, वो फूरा होगा, आईए देखते बेंच जो होगा मजा ही आएगा, वैसे इस ट्रिप पर इन सब को लाने के लिए, और एक तरह से जिस में चीज के लिए, ये लोग खास कर आने के लिए रेडी हुए थे जेसन ने इन सब कहा था कि इस ट्रिप के पैकेज में इनसान को मस्ती के लिए जिस जिस चीज की भी जरुवत पड़ती है, उस आईलेंड पर उन्हें सब मिलेगा, मतलब अगर जन्नत कहीं है इस दुनिया में, तो वो वो आईलेंडी है, तो अब यहाँ होते ये है कि आई पर जितनी भी मस्ती करने की चीजे थी इस आईलेंड पर, वो इनके पैकेज में इंक्लूटेड नहीं थी, वो अलग पैकेज था, जवान चोकरी चोकरी के लिए, इनके पैकेज में रुको, ये जानने से पहले इस से मिलो, ये है स्टैनली, सेखल से ये आपको गैंग का ब आकर लड़कियां ताड़ेगा, पर बेच जा रहा, अपने आग के सामने लड़कियों को देखने के अलावा, और कुछ नहीं कर पाता, खैर, बाकी लोग खुशत है कि चलो कम से कम रहने वाला कमरा और खाना मस्त है, पर ये खुशी भी इनकी ज़्यादर देर नहीं टिक अस्टेंडली ने किलान फिलाने के बाद, इन्हें इनके पैकेज के बारे में और रूल्स के बारे में बताता है, कि चितने दिन भी वो यहां रहेंगे, डेली इनकी कलास चलेगा, फिर उनके रिष्टों को लेकर थैरी पी चलेगी, फिर योगा कलास, एकसरसाइज, मतलब हर वो चीज जिससे इनका मन समंदर में तेरने की वज़ाए डूब मरने को करेगा खैर ये थी इनकी पैकेज की खास ही है रूल्स की बात करें तो रूल्स सिंपल थे सूरज निकलने से पहले उन्हें उठना होगा और एक भी दिनों वो लोग अगर पैकेज के टास्क्स मिस किये तो उन्हें वापस भेज दिया जाएगा जिसके बाद ये सब सुनकर एज एक्स्टेक्टेड एक भीगाली ऐसी नहीं होगी जो इन लोगों ने जेसन को ना दिया होगी पर कर भीगा सकते थे पैसा तो लग चुका था तो धमकीक मुताबिक ये लोग ठीक सुबह पहुच जाते हैं समंदरी किनारे जहां इनकी मुलकात होती है मार्सल से पहला दिन ये इनका बस स्वागत करता है यहां आने के लिए जानी हाई है लोग पर इसके बाद जब ये इने थैरीपी के लिए भीजता है तब यहां बाखियों पर तो कुछ खास असर नहीं होता ये लोग यहां आये थे कि इनका रिस्ता सुधरेगा उल्टा डेव और रवनी की बीच ये लोग और आग में घीटाने का काम करते हैं कि अब वो उसे प्यार नहीं करता लास्ट टाइम कब उसने उसके लिए कुछ किया था तो रोनी को याद आता है अरे हां बिचले कई साल से स्रिफ वही है जो इस रिस्ते में कंपरमाईज कर रही है खै पहला दिन इसके साथ खतम होता है और पहले दिन से मार्सल को इतना पता लग गया था कि ये लोग एक दूसरे को घर की मुर्गी दाल ब्राबर समझ रहे हैं तो अगले दिन वो सबको अंदर चड़ी पहन कराने को कहता है और अपने अपने पार्टनर के सामने चड़ी में खड़े होकर एक दूसरे के सरीर के तारीफ करने को कहता है पर यहां एक कड़बर हो जाती है हमारा किरमाड़ा चड़ी नहीं पहना था मारसल इसे पूरे कपड़ों में देखकर इसे कहता है कि बर्खुरदार मैं देख रहा हूँ कि आपने अपने कपड़ी नहीं उता रहे है तो यह मारसल से कहता है कि अरे चचचा अरे चचचा वो क्या है ना मैंने चड़ी नहीं पहनी है यहां टकला भूल जाता है कि यहां उसकी ओकात बंधुआ मजदूर से जादा कुछ नहीं थी तो मार्सल इसके पास आता है और कहता है पेंटोतर बेचारा मार्सल की धमकी के बाद इसके फड़ जाती है और आकर कार इसे नंगा होना ही पड़ता है और एक दूसरी की तारिफ करने के बाद फिर से थेरपी सेसन और इस बरबारी रहती है जोई और लूसी की ये लोग खुद को तेज समझ रहते हैं इन लोगों ने तो डाइवर्स का मन बना रखा था तो ये सोचते हैं कि ये अपने थेरीपिष्ट को चूतिया बनाएंगे उसके सामने अच्छे से बात कर करें पर इनका थेरीपिष्ट इनसे ज़्यादा तेज था पिछले सेसन से ये जान गया था कि ये लोग आपने से बात नहीं करते हैं इसी वज़े से इनका रिस्ता खराब हुआ है तो ये यहाँ अपनी बातों से इन दोनों में लड़ाई लगवा देता है कि कम से कम एक दूसरे की बुराई करो पर बात करो और इसी के साथ ये दिन भी किसी तरह पार हो जाता है और अब मार्सल देखता है कि ये मर्द अपनी बीवियों की केर नहीं करते हैं तो अगले दिन इनकी गांड जलाने के लिए एक हट्टा-कट्टा होट सा दिखने वाला योगा टीचर को बुलाता है जो योगा सिखाने के बाहने इनकी खूब गांड जलाता है और आज लंका लगती है जेसन की सुरू से ऐसा लग रहा था कि सिंथिया डाइवोर्स लेना चाहती है पर तीन दिन के थेरपी के दोरान ये पता चलता है कि असली वज़य तो जेसन है ये जांट इतना बगबग करता है कि अपनी बातों के अलावा किसी की सुनता ही नहीं सिंथिया को कई बोलने का मौका ही नहीं देता उसका सारा टाइम सिर्फ इसकी हां में हां मिलाने में ही पाल हो जाता था तो अब यहां इनके बीच भी लड़ाई हो जाती है और चौतर दिन कुछ खास नहीं होता पर रात में बवाल हो जाता है अपने किरमाड़े की एटेम भाग जाती है आइलेंड से नहीं भागती इन लोगों के पास सभाकर आइलेंड के उसकोने में चले जाती है जहां पार्टी हुआ करती थी अब बेचारी करती भी तो क्या अभी वो जवान थी मौज मस्ती की उमर में ये बढ़ो उसके साथ सिर्फ बाते ही चोदरा था बेचारी को पसंद था एडवेंचर पर ये आलो की बोरी पहाड पर चाहणने की बजाए उपर से सिर्फ लोड़ा की सकता था खै उस एक के जाने से इन समय छट पट्टी क्यों घुशती है तो मार्सल ने सुरू में ही इन से कहा था एक्चुली धमकी दमकी कहलो दमकी दी थी कि जीस रोज उन में से एक ने भी आने से मना किया तो सजा के तोर पर सभी को वापस घर जाना पड़ेगा तो बस फिर क्या सभी आदी रात में चिपकर निकल पड़ते हैं टूड़ी को डूढ़ने पर ये आईलेंड इनके बाप का थोड़ी था बीच रास्ते में इनकी एक नाव पलड़ जाती है और किसी तरह इस मुसीबत से बचते हैं तो जेसन की आदत थी बिना रुके पटपट करने की तो इस सिचोइसन की वज़े से ये जैसे ही अपना मुझ खोलता है सिंथिया बीच समंदर में नाव से कूच जाती है और तैर कर वापस आईलेंड पर पहुशती है और फिर इसा गल जाती है सोलग और ठेरेपी के बाद सभी में लड़ाई लगी चुकी थी तो यहां से औरते अलग रास्ते पर निकल जाती है और मर्द अलग हाला कि जेसन फिर भी सिंथिया के पीछ जाने की कुशिस करता है पर बाकी से समझाते हैं कि तेरे और उसके बीच में क्या चल रहा है वो तो हमें नहीं पता पर वो तेरे साथ बैठने से जादा सार्क से भरे समंदर में कूदना जादा सही समझी इसका मतलब ते दोस्त यही है कि वो तुझ से नहीं तेरी हरकतों से परिसान है इन लोगों की बात सुन दे के बात जेसन को अपनी गल्चियों का रिलाइज हो जाता है वैसे इसके बात इन समय लड़ाई भी होती है कि तू क्या समझा रहा है अपने आपको देख हाला कि यह ठीक ही होता है बक्चोदी बक्चोदी में सभी एक दूसरी की कम्या एक दूसरी को गिनवाने लगते है और जो काम ठेरीपी और मार्सल नहीं कर पा रहे थे वो यह लोग खुद ही कर रहे होते है जिसके बाद डेव रोनी को जैसे ही देखता है उससे अपने साथ लेकर एक वाटरफॉल के पास चले जाता है जहां रोनी उसे जब से यहां आई थी चलने को कह रही थी और यहां दोनों अपनी मन की बात करकर अपनी बीच की दूरियां कम कर लेते है और उदर जेसन को भी अपनी गलतीय को रिलाइज जेसन हो गया था तो वो भी अपनी हरकोतों के लिए सिंथिया से माफी मांगता है और इन दोनों के बीच भी सब कुछ ठीक हो जाता है और मोटी चमडी जोई वैसे तो यहां बाकी लड़के उपर मुँ मार रहा होता है पर जैसे ही वो लूसी को सेलवडॉर के साथ नाचते हुए देखता है इसका भी जलनके मारी दिमाग खुल जाता है जिसके बाद सेलवडॉर की नाग तोड़कर यह भी लूसी को वापस पा लेता है और आखिर में बज़ता है हमारा सेल यह टूडी के पास पहुचकर उससे माफी मांगता है और उसे आजाद कर देता है कि उससे गलती होगी जो उसने सोचा कि इस अधेर उमर में वो उससे समतुष्ट कर पाएगा तो आज से वो आजाद है जा चुद ले I mean जा जी ले अपनी जिंदिगी पर hold on सबकी happy ending हो रही थी तो इसकी sad कैसे हो सकती थी वैसे इसकी ending happy हुई या sad इसमें हम confused हैं इसकी बीवी जो इसे छोड़कर चली गई थी वो इसे ढूंडते हुए यहाँ आ जाती है कि बेबी मुझसे गिलती हो गई थी मुझे तुम्हें नहीं जोड़ना चाहिए था पर अब मुझे 100-200 मर्दों के साथ सोने के बाद समझा गया है कि तुमसे अच्छा इंसान है मुझे इस दुनिया में दूसरा नहीं मिल सकता जिसके बाद यहाँ इसका विखर वापस बच जाता है और अगली सुबद जब यह लोग खुछी-खुछी लेट से मार्सल से मिलने जाते हैं और मार्सल इन से पूछता है कि लेट क्यों हुआ तो यह लोग इससे कहते हैं भाण में गया तुमार प्रोग्राम अब उन्हें फर्क नहीं पड़ता नाराज होना है हो, निकालना है, निकाल दो तो मार्सल इन से कहता है कि वेरी गुड, मैं तुम लोगों से नाराज नहीं हूँ तुम लोगों ने यहां आने का मकसद पूरा कर लिया है मार्सल की बात सुनकर यह लोग चौक जाते हैं कि उससे कैसे पता कि उनकी बीस सब कुछ ठीक हो चुका है वो यह सब दिखावे के लिए कर रहे है तो मार्सल कहता है, अगर दिखावे के लिए करते तो डेली के तरह आज भी तुम लोग रात को जल्दी सोकर सुबर टाइम साथे डेली के तरह तुम्हारा ध्यान एक दूसरे पर ना होकर रात को जल्दी सोकर सुबर जल्दी उठकर यहां आने पर होता और इसके बाद मार्सल इन से कहता है कि देखा जिस रिस्ते को तुम खतम हुआ समझ रहे थे तुमें लग रहा था कि अब उनके रिस्ते में कुछ नहीं बचा सरिफ चार दिन या कहलो कुछ घंटे लगे सब कुछ पहले जैसा करने के लिए वापस एक दूसरे में प्यार जगाने के लिए और अब यहाँ खुसी के मौके पर मार्सल इन्हें पूरे आइलेंड पर घूमने और पार्टी करने की इजाज़त दे देता है जिसके लालच में यह यहाँ आए थे और मुवी यहाँ कातम हो जाती है वैसे हाँ एक इंपोर्टेंट बाग जिल लोगों को भी एडेटिंग या फिर मेरी तरफ वीडियोस बनाना सीखना है वो मेरी वैबसेट पर मुझे जोइन कर सकते हो वैबसेट के लिंग कमेट सेक्सिने पिंड है तो यार बस इस वीडियो में इतना ही वीडियो कैसे लोगी कमेट करके जरू बताना और इस तरह की और मुवीज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैला के प्रेस कर लोगी तो में इतना ही नेक्स्ट डूडम तो तो क्लिप भाई और हां जयते जयते वीडियो को रैक्स जरू करते जाना सयोनारा